ले जूली आजा ले। जूली। ये देखो हमारी जूली। आजकल हमने इसको गाँव में दे दिया है अपने घर के ठीक ऊपर वाले घर में। आजा इधर आ जूली ले। और ये देखो अभी भाव खा रही है। अभी तक बहुत अच्छा मान रही थी मेरे को, अब नहीं आ रही मिलने के लिए। जूली आ ले, आजा, ले ले। इसको घर जाने की हो रही है अब मेरे साथ। आजा, आ ले जूली। जूली, अभी क्यों नहीं आ रहा है कोमल?
पता नहीं भूल गया होगा अब।
आ ले, आजा। अभी देखना मेरे साथ घर चलने के लिए आएगा ये। चल चल घर आ, आजा।
हाँ?
ये देखो अब आने लग गया है। इधर इधर। इसको पता है ना ये वीडियो बना रहे हैं करके ना। तो ये जो है जूली का बच्चा भी है साथ में देखो। जूली हमारे घर में रही पाँच साल और पाँच साल के बाद इसको हमने दे दिया अपने गांव में किसी को बच्चे के साथ। ये देखो अभी बच्चे को दूध पिला रही है जूली। आती है धर्म घर। इसको काटा किसने? किसी ने काटा क्या कोमल इसको?
ना ना वैसे तो नहीं।
और ये देखो ये मेरे को काटने के लिए आ रहा है ये बच्चा, ये काटने के लिए आ रहा है ये। कोमल कैसा लगा तेरे को जूली?
बहुत प्यारा।
प्यारा है? हैं? अच्छा है?
हाँ।
इसका ख्याल रखना। हाँ हाँ फिर तेरी वीडियो बन गई, नहीं तो अगर इसको कुछ होगा तो मैं कहूँगा इसने इसने हमारे कुत्ते को मार दिया कहूँगा फिर मैं ये देख।
ओके। मैंने नहीं मारा।
हाँ और इसका नाम क्या रखा है तूने बच्चे का नाम?
अभी कुछ नहीं रखा है।
अच्छा और गोकुल ठीक ठाक?
ठीक ठाक।
तो ये देखो ये आ, हमारे घर के ठीक ऊपर वाला घर है, मेरा घर सामने है। और ये दाजू हमारे पुष्कर सिंह, ये गोकुल है इनका नाती, और ये कोमल है इनकी नातनी, और इनको दिया हमने जूली। और जूली एकदम खुश है यहाँ आके। क्यों जूली खुश है ना तू? खुश है तू ना? अब यहीं रहेगी तू? हाँ। और ये इसका इसका नाम क्या रखेगी फिर कोमल बता?
पता नहीं अभी सोचा नहीं है।
इसका नाम भी कोमल ही, कोमल टू।
कोमल रख दो इसका नाम।
ना ना।
ना ना ना, इसका नाम भी कोमल।
हाँ अभी तो स्कूल जाएगी मम्मी याद करेगी ना कोमल कोमल करके।
इसका नाम इसका नाम भी कोमल ही है। एक बार पकड़ दो। मतलब जब तक ये हमारे घर में रहती थी तब तक ये भौंकती भी नहीं थी, अब यहाँ आने के बाद ये भौंकने लग गई है।
कोमल भी भौंकती है, कोमल ने कुत्ते को भी सिखा दिया।
<laughs> अच्छा को, कोमल ने कुत्ते को भौंकना सिखा दिया है। तो अब ये जो है यहाँ पे खेतों में जो बंदर अंदर आएंगे उनको भगाएगी। क्यों जूली? ना चल बाय।
सो हेलो गाइस नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आ, ये जो वीडियो थी ये हमारे डॉग जूली की वीडियो थी जो कि आजकल हमारे गांव में रहती है। पहले लगभग पाँच साल से ये डॉग जो है हमारे पास में थी, हमारे घर में रहती थी धर्मगढ़। तो हमारे पास में एक डॉग और है रॉकी, वो मेल डॉग है और ये फीमेल थी। तो ये जो है ना हर बार मतलब हर छः महीने में बच्चे दे देती थी, तो घर में बहुत ज़्यादा मतलब परेशानी होती थी, गंदगी हो जाती थी। फिर रात दिन जो है हम लोग घर से कभी बाहर जाते हैं तो बच्चों के साथ में थोड़ा सा हम लोग डिस्टर्ब हो जाते थे, मतलब जो जूली के बच्चे होते थे उसके साथ में, क्योंकि जब हम घर से बाहर जाते हैं तो उनकी केयर नहीं हो पाती थी। तो इसीलिए हमने डिसाइड किया कि जूली को ऐसे लोगों को दिया जाए, ऐसे घर में दिया जाए जहाँ पे वो उसको अच्छे से पाल सकें और कभी कभार हम लोग अगर चाहें तो उसे मिल सकें। तो हमारे घर के ठीक ऊपर में जो घर है उनका जो डॉग था वो मर गया था। तो उन्होंने पहले हमने जूली के बच्चे को ही दिया था जो उनके पास डॉग था, तो वो भी जो है हमारी जूली का ही बच्चा था, तो वो मर गया था। तो हमने कहा कि अब आप जूली को ले लीजिए, क्योंकि जूली अगर यहाँ पे आएगी तो कभी-कभार हम लोग जैसे गांव में आते रहते तो हम भी जूली से मिलते रहेंगे। तो अगर जूली हमारे घर के आसपास ही रहेगी तो फिर हमको मतलब उतनी याद नहीं आएगी उसकी, कभी-कभार हम भी मिल लेंगे। तो उन्होंने भी हाँ बोला और हमने जूली को पहुँचा दिया उनके घर में। जूली ने इस बार भी बच्चे दिए थे, दो बच्चे जूली के हुए थे, एक मेल एक फीमेल। तो जो फीमेल बच्चा था वो जूली के साथ में हमने उन्हीं को दे दिया। एक मेल बच्चा है जो हमने जो है किसी को देना है तो वो हमने अपने पास में रखा है। तो जूली के बारे में मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि अब जो है जूली हमारी नहीं रही, जूली को हमने दूसरे घर में दे दिया है। तो थोड़ी सी उसकी जो यादें हैं वो मैं शेयर कर रहा हूँ इस चैनल में आपके साथ। आज से लगभग छः साल पुरानी बात है, जब बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही थी धर्मगढ़ में, लगभग 2017 की बात है। तब हमारे पास में रॉकी था। जूली जो है एक जिसको हम लोग बोलते हैं कि आवारा कुत्ते, तो आवारा कुत्तों की तरह बाज़ार में घूमती थी। तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी थी और जूली हमारे दुकान के बाहर सोई थी। शाम के समय में रात होने वाली थी और मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा था। तो हमने जूली को उस रात अपने घर के अंदर डाल दिया था और उसके बाद जूली हमारी आदी हो गई थी। उसके बाद जब भी वो मतलब घर से बाहर जाती तो फिर थोड़ी देर में हमारे पास आ जाती थी। धीरे धीरे उसको हमने अपने घर में ही रखना शुरू किया और 2017 से सत्रह सत्रह में लगभग नवंबर का महीना था और अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, तो लगभग पूरे पाँच साल और अभी छठा साल जूली को हमारे पास में हुआ था तो हमने दे दिया है। तो बस उसी की मैंने आज वीडियो बनाई। तो अभी जो है जूली काफ़ी खुश है नए घर में जाके, वहाँ पे एकदम फ्री होके खेल रही है, अपने बच्चे के साथ में घूम रही है। और दो तीन दिन उन्होंने जंजीर से बांध के रखा था, बट अभी वो एकदम खुली रहती है, ओपन रहती है। और जब भी मैं गांव में जाता हूँ तो मैं उससे मिलते रहता हूँ। तो कभी मेरे बच्चे भी आएंगे वो भी मिलते रहेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। अपने डॉग की एक मेमोरी जो है मैंने अपने इस चैनल में अपलोड करके रख ली है। तो मुझे शुरू में तो काफ़ी बुरा लग रहा था, बट अब अच्छा लग रहा है क्योंकि जूली भी खुश है, हम भी मिलते रहेंगे। और हमारे घर में जो परेशानी हो रही थी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब जूली बच्चे देती थी अपनी तो बहुत गंदगी हो जाती थी और घर में जब हम लोग घर से बाहर जाते थे तो उन बच्चों की केयर करना थोड़ा सा टफ हो रहा था हमारे लिए, तो इसीलिए हमने जूली को दे दिया है। तो बस यही वीडियो थी आज की, आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ बहुत जल्दी एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि उत्तराखंड।